वो कौन था? क्यूंकि अभी तो मैंने पहली सास भी नाली थी और उसकी धड़कने तेज हो चुकी थी मेरी पहली किलकारी सुनते ही पूरे अस्पताल में मिठाई बढ़ चुकी थी याद नहीं मुझे के पहले किसकी गोद में गिरा था पर शायद शायद उसी का हाथ था जो सबसे पहले मेरे सर पे फिरा था हाँ खाने के वांदे थे हमारे घर में पर फिर भी खिलोने सजा रखे थे अपने सपने बीच में ही छोड़ कर मेरे लिए एफडी में पैसे बचा रखे थे कौन था वा आदमी? क्योंकि लबजों की दुनिया से तो मैं अभी भी अंजान था पर ना काम ना दुनिया ना दोस्त बस मेरा हस्ता चेहरा ही उसकी असली जान था दिन बर वो धूप में तपता रहता, मिट्टी में अपना बदन भीगोता रहता था लेकिन गर आते ही सब छोड़ चाड़ कर कभी मुझे हवा में उचालता, कभी हाथी कभी घोड़ा बनकर मुझे सीने से लगाता रहता था वो खुद अनपढ़ गवार रह गया था शायद, पर मुझे पढ़ा रहा था पैरों में मेरे चाले ना पढ़ जाये, इसलिए कांधे पर बिठा कर स्कूल ले जाया करता था कौन था वो? जो अपने हिस्से की रोटी मुझे खिला कर खुद भूखे पेट सोता था, खुद फटे पुराने कपड़े पहन लेता पर हर दिवाली में मुझे नए कपड़े पहनाता था एक छोटे से घर का किरायदार था चार लोगों के परिवार का बस वही एक साहरा था मा की दवाए, बहन की साधी और मेरी हर खुशी के लिए किसी और के सामने हाथ फैलाए, सर जुकाए, किस्मत का मारा था आखिर कौन था वो? जिसे भुखार तो आता था लेकिन गोली नहीं लेता था, दर्द तो होता था लेकिन बाट नहीं पाता था और शायद आखिर कौन था वो? जो मेरी जवानी के साथ खुद बुड़ा हो रहा था, दर्द ने उसके पेरों को जकड रखा था, पर मेरे लिए भाग रहा था जवानी मुझ पर चड़ती गई, बाल उसके सफेद होने लगे, जो अब तक मेरी आखों के साथी थे आज वही आसू उसकी आखों से रोने लगे, गुटनों से लेकर चलने तक का सफर मैंने उसके साथ तै किया गुटनों से लेखर चलने तक का सफर मैंने उसके साथ तै किया था लेकिन अब जवानी मुझे दोडने के लिए कह रही थी और वो मेरे साथ नहीं दोड सकता था इसलिए अपनी मंजिल तक पहुचने के लिए मैं इतना नीच बन चुका था कि उसे बीच रा में बेहाल बे सहारा घिरता हुआ छोड़ देना चाहता था आखिर भूल जो गया था कौन था वो क्यूंकि अब पैसे जो कमाने लगा था तो उसकी हर नसीहत मुझे गुसा दिलाती थी और बेटा सब ठीक तो है ना उसकी ये हमदर्दी भी मानों मेरे सीने में आग लगाती थी वक्त ने करवट बदली आज तक मैं किसी का बेटा था अब मैं भी वही आदमी बन चुका था वही सपने वही ख्वाई से और वही छोटा सा चेहरा मेरा खुदा बन चुका था इससे पहले कि मैं अपनी गलतिय जो राख बन चुका था थोड़ा सा क्योंकि कल इसी वक्ता हर एक लंभा तुम्हारा कर्जदार होगा और जरा सोच के देखो आज तो वह तुम्हारा बाप है कल अगर वह ना रहे तो क्या होगा